हाई दिस इस युक्ती एंड यू आ वाचिंग बिंच क्रेविंग्स और आज की हमारी रेसिपी है आवले का अचार ये अचार खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी रखता है और साथ ही बहुत ज्यादा न्यूट्रिटिव भी है वैसे तो आवला किवल सर्दियों में आता है लेकिन अगर आवले का अचार बना के रख लेते हैं तो आप इसे एक साल तक कंज्यूम कर सकते हैं तो इस अचार की रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से मेरा चैनल सुब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप तक मेरी सबी नई रे रेसिपी पहुंचते रहें तो आएए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी आवले का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिये हैं एक किलो आमला अचार के लिए आवले खरीदते वक्त ध्यान रखें कि आवले एकदम साफ सुत्रे हों और साथ ही उन पर किसी तरह के क गड़े या धबे ना हों आवलो को हमें अच्छे से साफ पानी से धो लेना है धोने के बाद में मैं इसे बॉयल करूंगी आप चाहें तो इन्हें स्टीम भी कर सकते हैं या फिर इन्हें प्रेशर कुकर में बॉयल कर सकते हैं प्रेशर कुकर में बॉयल करते वक्त हमें इस इसे हमें एक विसल आने तक पकाना है, जब इसमें विसल आ जाएगी तब हम इस विसल को उठाकर सारा प्रेशर इसका रिलीज कर देंगे ताकि आवले ओवरकुक ना हूँ, आवले ओवल के तैयार हैं और ये इस समय बहुत गर्म है, जब ये ठंडे हो जाएगे तब हम इसम आवले मैंने यूज किये थे, वो काफी कच्छे थे, तो वो एक विसल में ही ये काफी पक गए है, आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजिएगा, और यकीन मानिए ये अचार बहुत ही टेस्टी बनेगा, तो सारे आवले मैंने बाहर कर लिये हैं, और अब ये ठंडे हो और उनके जो सीड्स हैं, वो डिसकार्ट कर देने हैं, आप लोग के स्लाइसिस तैयार हैं, और अब बारी आती है अचार का मसाला बनाने की, अचार बनाने के लिए हमें जिन इंग्रीडियंट्स की जरूरत है, वो हैं मस्टर्ड सीड्स, जिसे हम सरसो भी कहते हैं, बहुत तीस्पून भुना हुआ मेथी दाना, दो तीस्पून भुनी हुई कलोंजी, अचार में आप कलोंजी जरूर डालें, क्योंकि कलोंजी की वज़य से अचार का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, साथी यहां पर मैं ले रही हूँ फोर तीस्पून राई, राई को भी मै कमिया ज्यादा कर सकते हैं, इसके अलावा पिसे हुए मसालों में हमें चाहिए एक टेबिल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, दो टेबिल स्पून धनिया पाउडर, दो टेबिल स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून हींग, साथी मैं डाल रही हूँ एक टेब एक कब सरसू का तेल हमें इसे स्मोक पॉइंट तक लाकर पकाना है और फिर गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और जब यह हलका गर्म रह जाएगा तब हम इसमें पिसे हुए मसाले डालेंगे जितने भी साबुत मसाले मैंने यूज किये थे मैंने उन्हें दरदरा पीस लिया है मसालों को एकदम बारी ना पीसें इदर जो तेल हमने गर्म होने रखा था वो भी अब हलका गर्म रह गया है अब मैं इसमें सारे जितने भी पिसे हुए मसाले थे वो मैं डाल रही हूं सारे मसाले डालने के बाद में अच्छे से मिक्स करें जितना हलका हलका गर्म तेल ह बस इसी की गर्मी में ये मसाले सिख जाएंगे गैस की फ्लेम को ओफ ही रखें इन मसालों के बाद में आप बारी आती है दरदरे पिसे हुए मसाले डालने की इस अचार को बनाते वक्त हमने किसी भी प्रिजरवेटिव का यूज नहीं किया है फिर भी आप इसे एक साल तक स्टोर करके कंज्यूम कर सकते हैं और आप मैं इसमें डाल रही हूँ नमक नमक आप चाहें तो थोड़ा सा रोक सकते हैं और बाद में अचार को टेस्ट करके इसमें एट कर सकते हैं अगर आपको लगे कि आपको थोड़ा नमक और एट करना है तो आप अचार में बाद में भी नमक डाल सकते हैं। और आप बारी आती है आवले के स्लाइसेज डालने की। तो आपने देखा यह अचार कितनी जल्दी बनके तैयार हो गया और इसे बनाने के लिए जितने भी मसाले हमें चाहिए होते हैं वो हम सभी के घरों में यूज होते ही हैं। आवले के स्लाइसेज को और मसाले को अच्छे से मिक्स करें। ताकि जो मसाला है वो आमले की slices को अच्छे से कोच कर ले। अच्छे से mix करने के बाद में आप एक बार नमक चेक कर ले। अब जब मैंने नमक चेक किया था तो मुझे थुड़ा कम लग रहा था, तो जो नमक मैंने रोका था वो भी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ यानि टोटल नमक हमने 3 टेबिल स्पून डाला और अब मैं इसमें डाल रही हूँ 3 टेबिल स्पून नीबू का रस वैसे तो आवला भी अपने आप में बहुत खटा होता है लेकिन जो नीबू का रस होता है वो प्रिजर्वेटिव की तरह काम करता है यानि जो प्रिजर्वेटिव हमने यूज किया वो टोटली नैचरल है और हमारी हेल्थ के लिए फायदिमन ही है आप इस अचार को तुरंद भी कंस्यूम कर सकते हैं और एक एरटाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं अचार को स्टोर करते वक्त ये ध्यान रखें कि आप कंटेनर में भरते वक्त उसे हाथों से दबाते जाएं और फिर उसके उपर स्लाइसिस डालते चले जाएं जिससे जो extra air है वो अचार के बीच में ना रुके क्योंकि अगर आप अचार को खुला खुला भरेंगे तो वो air की वज़े से खराब हो जाएगा आज की इस recipe को ज़रूर ट्राइ करें और अपना feedback मेरे साथ share करना ना भूलें अगर इस recipe के regarding आपके कोई questions है तो आप comment box में जाकर मेरे से पूछ सकते हैं अगर आपको आज की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे like करें और ज्यादा से ज्यादा share करें फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ till then take care